Hello everyone, Lakshay YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। उम्मीद है आप सभी स्वस्थ होंगे और अपनी तैयारी को और भी बेहतर कर रहे होंगे। तो आज हम अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं Delhi special education teacher recruitment की अपडेट को लेके। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दिल्ली में जो स्पेशल एजुकेशन टीचर की रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन आया था वो एक 2022 में आया था। उसके बाद 2023 में आपको डीओई और एनडीएमसी दोनों डिपार्टमेंट की तरफ से देखने को मिला था। 22 वाला डीओई की तरफ से था। तो तीन एडवर्टीजमेंट निकलने के बाद भी अभी तक पेपर किसी भी डिपार्टमेंट की तरफ से नहीं लिया गया। तो Dsssb ने ये फॉर्म फिल करवाए थे, बट अभी तक भी किसी भी एडवर्टीजमेंट का एडमिट कार्ड रिलीज़ नहीं हुए हैं, पेपर की डेट नहीं आई है। तो बहुत सारे साथियों को कन्फ्यूज़न था कि ये पेपर हो क्यों नहीं रहे हैं। तो आज हम अपने इस वीडियो में इन सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं और साथ ही साथ आपको बताने वाले हैं कि कोर्ट केस हुआ है या नहीं हुआ है, और अगर हुआ है तो कोर्ट की नेक्स्ट डेट कब है, तो आखिरकार कितना और लंबा चलेगा ये कोर्ट केस। तो एक के बाद एक हम सब पॉइंट पे बात करने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं एक बार। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, साथ में अपने सभी साथियों के साथ भी शेयर कर दें। तो चलिए, जैसा कि आप ये देख रहे हो, ये आरटीआई लगा के पूछा गया था और ये अभी रिसेंट में ही लगाई गई थी, मार्च की ही आप डेट देख रहे हो इसके ऊपर। तो इसमें रिप्लाई में आप देख सकते हो, इन्होंने बताया कि no court case in honourable Supreme Court and High Court as on date on post code. तो इन्होंने यहाँ पे तीनों पोस्ट कोड मेंशन किए हैं, जो कि बीस बटे बाईस था और उसके बाद तैंतीस बटे तेईस और इक्यानवे बटे तेईस। तो पहले दोनों पोस्ट कोड हैं वो डीओई के जो डिपार्टमेंट की स्पेशल एजुकेशन टीचर की पोस्ट थी उनके लिए थे, और जो इक्यानवे बटे तेईस पोस्ट कोड था वो एनडीएमसी की तरफ से था। तो इन तीनों ही पोस्ट कोड के ऊपर Dsssb ने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करवा रखे हैं, परंतु अभी तक पेपर किसी भी पोस्ट कोड का नहीं हुआ है। बट इन्होंने आगे लिखा है, नेक्स्ट लाइन आप देख सकते हो, in respect of CAT following court case are pending as on date. तो इन्होंने बोला है कि कैट के थ्रू जो कोर्ट केस है वो पेंडिंग है अभी, क्योंकि आप ये नीचे देख रहे हो इन्होंने बताया भी हुआ है कि पोस्ट कोड बीस बटे बाईस और इन्होंने नाम भी बताया यहाँ पे कि विजेंद्रा और बनवारी लाल ने अलग अलग केस किए हैं। ये आप देख सकते हो अलग अलग केस नंबर हैं, तो अलग अलग केस किए हुए हैं ये, और साथ में बत्तीस बटे तेईस पे भी केस हुआ हुआ है। यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे भी अलग अलग नाम बताए हैं, राधिका देवी, संगीता और शिखा। तो इन तीनों ने अलग अलग केस किए, इनके अलग अलग केस नंबर हैं। तो आप देख सकते हो कि ये मतलब कोई सीधा ऐसा नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट में कोई केस हुआ, बट इन्होंने कैट को अपना जो भी इनके डाउट थे तो उनके ऊपर इन्होंने कैट की कैट का रुख किया था। मैंने कुछ दिन पहले भी बताया था आपको कि जो चंडीगढ़ में भी TGT Special Education Teacher की अभी और prtspecialeducationteacher की वैकेंसी के लिए पेपर हुआ था और उनके जो मार्क्स रिलीज कर दिए गए थे, तो उसके बाद कैट के ऑर्डर के कारण ही उनको कट ऑफ देने में इतनी प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि कैट ने बोला है उनको कि जब तक वो केस नहीं सुलझ जाता तो तब तक वो फाइनल कट ऑफ नहीं दे सकते। और ऐसा ही यहाँ पे भी हो रहा है कि जब तक ये कैट का ऑर्डर नहीं आ जाएगा फाइनल तो तब तक ये इन पोस्ट कोड पे पेपर नहीं ले सकते हैं। और मैंने उस टाइम पे आपको कैट के बारे में भी बताया था, तो इसलिए कोई भी जो भी व्यक्ति है जिसको भी ये लगता है कि उसके अधिकारों का हनन हो रहा है तो वो कैट में जा सकते हैं, बट सर्विस में होना चाहिए वो। अगर एज ए सर्विस के उससे लग रहा उसको, तो ये उनके लिए बनाया गया है। और यहाँ पे इनको लगा है जो बीस बटे बाईस वाला है वो तो एज के जो एज में छूट देने के कारण है, और तैंतीस बटे जो तेईस का है उसका अभी पता नहीं चल रहा। ये सॉरी ऊपर और नीचे अलग-अलग पोस्ट कोड लिखे गए हैं। ऊपर आप देख रहे हो कि तैंतीस बटे तेईस है और नीचे पोस्ट कोड जब दिखा रहे हैं नाम के साथ वहाँ बत्तीस बटे तेईस लिखा हुआ है। तो आप देख सकते हो इनमें से कौन सा सही है। और अभी जो मेन है वो पता नहीं चल पा रहा है कि कोर्ट ये जो कैट में गए हैं तो ये किस कारणवश गए हैं, बट जो बीस बटे बाईस वाला है वो तो एज रिलैक्सेशन को लेके है, उसका तो पता चल चुका है। बट जो बत्तीस बटे तेईस वाला दिखा रहे हैं ये, इसका अभी पता नहीं चला है कि किस रीज़न की वजह से ये कैट में गए थे। बट फ़िलहाल यही है कि जब तक कैट का फाइनल ऑर्डर नहीं आ जाएगा और जितने भी मुद्दे हैं कैट के सामने वो सब नहीं सुलझ जाएंगे तो तब तक आपका पेपर नहीं हो पाएगा। और अभी इनकी हियरिंग थी और नेक्स्ट हियरिंग मई में होने वाली है, तो आप मान सकते हो कि आचार संहिता भी लग गई है और अभी हियरिंग भी इनकी ख़त्म नहीं हुई है। तो एक के बाद एक इनको लगातार हियरिंग मिल रही है और जैसा कि आप देख रहे हो कि 2022 से ही कैट में सुनवाई हो रही है और 22, 23 और अब 24 आ गया है, तो इतना लंबा प्रोसीजर चल रहा है, तो बहुत सारी चीज़ें होंगी जिन पे काम करना होगा, इसीलिए अभी टाइम लगने वाला है। कम से कम आप मान के चलो कि सितंबर अक्टूबर तक तो आपका पेपर नहीं होने वाला, अगर मैं बात करूं बीस बटे बाईस पोस्ट कोड के बारे में। बाकी बत्तीस बटे तेईस का भी फ़िलहाल नहीं होगा, बट जो इक्यानवे बटे तेईस है जो एन डी एम सी की तरफ से निकाला गया था, तो उस पर फिर भी आपके जो पेपर होने के चांसेस हैं कि जल्दी पेपर लिया जाएगा और जैसे ही इलेक्शन ख़त्म हो जाएगा तो इस पे वो पहले पेपर ले सकते हैं। बट जो पहले वैकेंसीज आई थी दोनों, तो उनके ऊपर अभी पेपर होने के चांसेस कम है, इसलिए आप अपनी तैयारी को जारी रख सकते हैं। और क्योंकि आपको पता है कि दिल्ली में जो पेपर आता है वो बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है और यहाँ पे टू पार्ट्स में डिवाइड होता है, जनरल पार्ट और स्पेशल, जो आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक है। तो आपको दोनों ही पार्ट की तैयारी करनी है। जो कैंडिडेट अभी तक भी तैयारी करने नहीं लगे हैं तो उनके पास भी अभी भी बहुत सुनहरा अवसर है कि वो अब भी तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि उनको पहले लग रहा था कि पेपर होने वाला है बहुत जल्द और उनके पास टाइम नहीं है। बट अब आप देख सकते हो, कम से कम अगर मैं कम से कम टाइम भी बताऊं तो सितंबर से अक्टूबर में आपका पेपर होगा, तो आपके पास लगभग छः महीने हैं। अभी भी छः महीने में आपकी बहुत अच्छी तैयारी हो सकती है। तो इसलिए जिन साथियों ने अभी तक भी तैयारी स्टार्ट नहीं की है तो वो भी अपनी तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए, और जो पहले से कर रहे हैं तो वो थोड़ा-थोड़ा रिवीजन ज़रूर करते रहें डेली। उम्मीद है कि आप सभी को ये चीज़ें समझ आ गई होंगी, क्योंकि बहुत सारे साथी थे जिनके ये रेगुलर कमेंट आ रहे थे दिल्ली में कि अभी तक पेपर क्यों नहीं हो रहा, और जैसे ही हमें पता चला इसके बारे में तो मुझे लगा कि आप सभी को भी इन्फॉर्म किया जाए। और अगर और कोई भी अपडेट आती है तो वो भी आपके साथ ज़रूर साझा की जाएगी। और आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.